जायडस कैडिला भाई गिर रखा है और जायडस कैडिला भाई जब इनकी वैक्सीन की खबर आई थी कि वैक्सीन आने वाली है जे कोविड करके, तो उसके बाद से स्टॉक काफ़ी भागा हुआ था और उस समय मैंने कहा था अवॉइड करें, क्योंकि इस तरीके की परिस्थितियां पहले भी आ रखी हैं एस्ट्राजेनेका में। जब एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन का अनाउंसमेंट हुआ था पिछले साल, तब एस्ट्राजेनेका लगभग अड़तालीस सौ पाँच हज़ार टच कर गया था, उसके बाद से गिरता ही गिरता चला गया और ये ऐसा अक्सर फार्मा सेक्टर में चल ही रहा है और इसी तरीके से इसमें भी ऐसे ही हुआ है और अभी स्टॉक गिरा है। और बाकी एक न्यूज़ है, ये थोड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है जायडस कैडिला के लिए, एफ डी ए अप्रूवल मिल गया इनका मीजलेमाइन जो एक कैप्सूल है इनका, इसके लिए, तो ये पॉजिटिव खबर है। पर चार्ट पे देख लेते हैं, देखो क्या करना है क्या नहीं करना। तो जायडस कैडिला अभी अपने सपोर्ट के आसपास खड़ा हुआ है, जो इसका आता है भाई पाँच सौ तीस रुपये के आसपास, और यहाँ पर टू हंड्रेड डी एम ए भी आता है। आ, मैंने बताया था कि भाई पाँच सौ रुपये के आसपास अगर मिलता है तो आप एक डिप लगा सकते हैं। ऑल्दो रिजल्ट भी ओके ओके थे और फार्मा पूरे सेक्टर में ही देखोगे फार्मा वाले तो काफ़ी गिरावट चल रही है, औरो फार्मा, सिप्ला, आ, मतलब काफ़ी सारे स्टॉक हैं, डॉक्टर रेड्डी, काफ़ी भयंकर भयंकर गिरावट आ रखी है। तो अगर पसंद है कैडिला और ऊपर के प्राइस में फंस फंस रखे हो, ख़रीद रखा है तो टाइम लगेगा देखो अभी फार्मा सेक्टर को दोबारा से उठने में। और ये भाई ऐसा ही है, अप डाउन अप डाउन चलते रहते हैं, कभी भागते हैं तो भागने में तो फिर भागते रहते हैं और फिर नीचे जाते हैं तो गिरते रहते हैं, फार्मा सेक्टर में ऐसा ही होता है। तो आ, अभी क्या करना है, अगर ऊपर के प्राइस में फंसे तो यहाँ पाँच सौ रुपये के आसपास एवरेजिंग कर सकते हो, अगर जाता है पाँच सौ रुपये के आसपास, नहीं तो टाइम लगेगा, ऊपर आ जाएगा। स्टॉक में कोई ऐसी ख़राबी नहीं है, स्टॉक ठीक है। ऑल तो फार्मा के स्टॉक इतने ज़्यादा हैं और इतने मतलब ऐसे कोई ख़राब भी नहीं है, चाहे कैडिला हो, ग्लेनमार्क, डॉक्टर रेड्डी, सिप्ला, सारे अच्छे स्टॉक हैं। औरो फार्मा, सन फार्मा और काफ़ी एम एन सी कंपनियाँ भी हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी। तो ये तो वही हो गई बात इसकी, लेकिन बस वही है, टाइम लग सकता है। फार्मा का स्टॉक है, आर एस आई देखोगे तो इसकी भाई देख सकते हो ओवरसोल्ड हो गई पच्चीस की, तो यहाँ से हो सकता है कंसोलिडेशन हो, उसके बाद तेज़ी आए, तो यहाँ भी सेल सिग्नल ही बन रखा है कई बार देखोगे, और अभी भी बाई सिग्नल बनानी, बाई सिग्नल बनने की कोशिश होती है, फिर सेल सिग्नल बन जाता है। तो इस पर देखो मैंने पूरा व्यू बता दिया है। नई एंट्री यहाँ ले सकते हो पाँच सौ रुपये के आसपास, और अगर एवरेजिंग करना है जब पाँच सौ के आसपास कर सकते हो, ऊपर के प्राइस में फंसे हो तो लॉस बुक मत करना, आ जाएगा, वेट कर लो भाई। देखो फार्मा का अब एक आपको एग्जाम्पल बता देता हूँ, एबट इंडिया एक साल कंसोलिडेशन करता रहा, तो एक साल तो नहीं पर कंसोलिडेशन हो सकता है इसमें एक महीने भी, दो महीने, तीन महीने, तो टाइम लग सकता है यहाँ से ऊपर आने में। बाकी बढ़िया है, स्टॉक में कोई दिक्कत नहीं है, और ऊपर आ जाएगा तब अपना प्रॉफिट बुक कर लेना। और बाकी वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद दोस्तों।